नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय हरियाणा। Haryana GK सीरीज में मैं चंद्रहास एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं। आशा करता हूं कि मेरा पूरा CASS Classes का परिवार अच्छा होगा और ज़बरदस्त तरीके से आने वाले hssc के एग्जाम्स की तैयारी भी कर रहे होंगे। दोस्तों, आपकी उसी तैयारी को और बेहतरीन बनाने के लिए, उसी तैयारी को तैयारी को और ज़बरदस्त बनाने के लिए मैं आपके सामने एक बार फिर Haryana GK की बहुत ही शानदार वीडियो आपके सामने लेके आया हूं। तो दोस्तों, यदि मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगे तो इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा स्टडी ग्रुप में शेयर करना, मेरे साथ में बने रहना, क्योंकि आज की वीडियो है ये बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही शानदार होने वाली। आप मेरे चैनल के ऊपर नए हो तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लो ताकि जब भी लेटेस्ट वीडियो आए वो वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों, आज हम हरियाणा का एक ऐतिहासिक डिस्ट्रिक्ट और उस डिस्ट्रिक्ट का नाम, उस ज़िले का नाम Mahendergrah है। आज हम Mahendergrah के बारे में जानेंगे। बहुत शानदार तरीके से नए डाटा के साथ में हम Mahendergrah के बारे में पढ़ेंगे। जो भी पुराना डाटा था उसको भूल जाइए, अब नए डाटा के साथ में सबसे पूरे हरियाणा की सबसे बेहतरीन वीडियो होगी। आज की ये जो वीडियो है ये सबसे ज़बरदस्त, सबसे शानदार, पूरे हरियाणा की सबसे लाजवाब ये वीडियो होने वाली है। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में Mahendergrah जो डिस्ट्रिक्ट है ना, Mahendergrah, इस Mahendergrah डिस्ट्रिक्ट में के बारे में पढ़ेंगे और आप मेरे साथ में वीडियो पर अंत तक बने रहना, क्योंकि आज की वीडियो है बहुत ही लाजवाब, बहुत ही शानदार और बहुत ही जबरदस्त होने वाली है। वीडियो पर आप लास्ट तक बने रहना। Mahendergrah का जिक्र करूं तो दोस्तों, ये जो Mahendergrah है ये 1 नवंबर 1966 में बना था। 1 नवंबर 1966 में, आपको भी पता है कि 1 नवंबर 1966 में Mahendergrah बना और 1 नवंबर 1966 में ही दोस्तों अपने पास में हरियाणा बना था। और जब हरियाणा बना था उस समय अपने पास में जिले 7 हुआ करते थे। 7 जिलों में ना दोस्तों, 7 जिलों में अपने पास में एक डिस्ट्रिक्ट हुआ करता था जिसका नाम था Mahendergrah, जो हरियाणा का एक डिस्ट्रिक्ट था, 7 जिलों में शामिल था। लेकिन दोस्तों 1966 में अपने पास में 7 जिले बने थे, लेकिन इनमें से 2 जिले ऐसे हैं, 1966 में अपने पास में 7 जिले बने थे, इनमें से 2 जिले अपने पास में ऐसे हैं जिनका 1966 से लेकर आज तक विभाजन नहीं हुआ। ऐसे कौन-कौन से जिले हैं? तो hssc के अनुसार जींद और Mahendergrah, hssc के अनुसार यदि जिक्र करें तो जींद और Mahendergrah ऐसे जिले, जींद और Mahendergrah अपने पास में ऐसे जिले हैं जिनका आज तक विभाजन नहीं हुआ है। hssc के अनुसार यदि बात करूं मैं दोस्तों, तो hssc के अनुसार जींद और Mahendergrah अपने पास में दोस्तों ऐसे जिले हैं जिनका आज तक विभाजन नहीं हुआ है। ये पॉइंट आपका यहां तक क्लियर हो जाना चाहिए। किसी भी प्रकार की दिक्कत, किसी भी प्रकार का डाउट आपके मन में नहीं रहना चाहिए। जींद और Mahendergrah का आज तक विभाजन नहीं हुआ है, ये क्लियर रखिएगा, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों यदि जिक्र करूं तो Mahendergrah जिसका पुराना नाम क्या है, तो आप बताएंगे कानोड़ Mahendergrah का पुराना नाम है। और Mahendergrah का पुराना नाम कानोड़ किसके नाम पर पड़ा है? तो दोस्तों जो कानोडिया ब्राह्मण हुआ करते थे ना, कानोडिया, कानोड़िया जो ब्राह्मण हुआ करते थे, उन कानोड़िया ब्राह्मण ब्राह्मणों के नाम पर, कानोड़िया ब्राह्मणों के नाम पर इस जिले का पुराना नाम क्या पड़ा था? कानोड़ पड़ा था। महेंद्रगढ़ का जिक्र करूं तो दोस्तों महेंद्रगढ़ जिसका पुराना नाम है कानोड़, और कानोड़ इसका पुराना नाम क्यों पड़ा था? तो कानोड़िया जो ब्राह्मण थे ना, कानोड़िया ब्राह्मण, उनके कारण ही इस जिले का नाम दोस्तों क्या पता पड़ा था? कानोड़ पड़ा था। लेकिन इस महेंद्रगढ़ के बारे में ऐसा बताया जाता है कि दोस्तों ये जो महेंद्रगढ़ है ना, ये बाबर के शासनकाल के दौरान, ये जो महेंद्रगढ़ है दोस्तों, ये बाबर के शासनकाल के दौरान महेंद्रगढ़ है, ये महेंद्रगढ़ दोस्तों बाबर के शासनकाल के दौरान मलिक महमूद खान ने बसाया था। मलिक महमूद खान ने बाबर के शासनकाल के दौरान मलिक जो महमूद है ना, महमूद, मलिक महमूद खां, इस मलिक महमूद खान ने, मलिक महमूद खान ने बसाया था। मलिक महमूद खां या, या मलिक महमूद खान ने बसाया था, ऐसा भी इसके बारे में बताया जाता है। लेकिन दोस्तों इस महेंद्रगढ़ के बारे में ऐसा बताया जाता है कि अठारह सौ इकसठ में, अठारह सौ इकसठ में जो पटियाला पड़ता है ना पंजाब में दोस्तों, पटियाला पंजाब में अठारह सौ इकसठ में पटियाला जो पंजाब में पड़ता है, उस पटियाला का एक राजा हुआ करता था जिसका नाम था नरेंद्र। उस पटियाला का एक राजा था जिसका नाम था नरेंद्र, और उसके बेटे का नाम अपने पास में नाम आता, उसके बेटे का नाम था महेंद्र। तो उस महेंद्र की याद में अठारह सौ इकसठ में जो कानोड़ का किला था ना, कानोड़ का किला दोस्तों, कानोड़ का किला, वो भाई साहब पटियाला के राजा नरेंद्र अपने बेटे महेंद्र की याद में अठारह सौ इकसठ में कर देता है। एक्चुअल में इस कानोड़ के किले का निर्माण किसने करवाया था अपने पास में क्वेश्चन तो ये भी बनेगा। तो कानोड़ का जो किला है ना दोस्तों, वो किसने बनवाया था? तात्या टोपे ने बनवाया था। आपसे यदि क्वेश्चन पूछे कि कानोड़ का किला किसने बनवाया था, तो दोस्तों कानोड़ का जो किला है ना, कानोड़ का किला, ये कानोड़ का किला किसने बनवाया था, तो आप बता देना दोस्तों कानोड़ का किला तात्या टोपे ने बनवाया था, याद रखना। लेकिन अठारह सौ इकसठ की घटना है, पटियाला के एक राजा हुआ करता था अठारह सौ इकसठ में, पटियाला के एक राजा जिसका नाम नरेंद्र, उसके बेटे का नाम महेंद्र। पटियाला के राजा नरेंद्र ने अपने बेटे महेंद्र की याद में अठारह सौ इकसठ में इस किले का नाम क्या कर दिया था? महेंद्रगढ़ का किला कर दिया था, महेंद्रगढ़ का किला। लेकिन बाद में उसी महेंद्रगढ़ के किले के कारण ही इस जिले का नाम महेंद्रगढ़ पड़ा है। यदि आपसे कोई क्वेश्चन पूछे कि महेंद्रगढ़ का नाम किसके नाम पर पड़ा है, तो दोस्तों पटियाला के एक राजा नरेंद्र, वो नरेंद्र जिसका बेटा महेंद्र, और उसी की याद में इस जिले का नाम पड़ा है महेंद्रगढ़। यहां तक क्लियर रखिएगा, यहां तक आपके मन में किसी प्रकार का डाउट नहीं होना चाहिए। महेंद्रगढ़ का जिक्र करूं तो दोस्तों एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ में बना था। एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ में दोस्तों हरियाणा के अंदर जिले हुआ करते थे सात, ठीक है। सबसे बड़ा जिला हिसार, सबसे छोटा जिला जींद। लेकिन आज तक विभाजन नहीं हुआ है किस किस का, तो जींद का और महेंद्रगढ़ का। महेंद्रगढ़ का पुराना नाम कानोड़ है का, और ये किसके नाम पर है? कानोड़िया ब्राह्मणों के नाम पर है। ऐसा भी बताया जाता है कि यह बाबर के शासनकाल में मलिक महमूद खान ने बसाया था। लेकिन कानोड़ का जो किला है दोस्तों तात्या टोपे ने बनवाया था, और जो कानोड़ का किला है इसको बाद में महेंद्रगढ़ के किले के नाम से जाना गया था या महेंद्रगढ़ के नाम से जाना गया था। एक्चुअल में दोस्तों अठारह सौ इकसठ की घटना है, अठारह सौ इकसठ।
अठारह सौ इकसठ में पटियाला के एक राजा नरेंद्र, और वो नरेंद्र जिसका बेटा महेंद्र, उसकी याद में भाई साहब इसका नाम रखा जाता है। क्लियर है? यहां तक किसी भी प्रकार का डाउट आपके दिल और दिमाग में नहीं रहना चाहिए। उसके बाद में दोस्तों यदि मैं क्षेत्रफल का जिक्र करूं तो महेंद्रगढ़ का जो क्षेत्रफल है वो अठारह सौ निन्यानवे, महेंद्रगढ़ के यदि क्षेत्रफल का जिक्र करूं ना दोस्तों तो अठारह सौ निन्यानवे वर्ग किलोमीटर ये महेंद्रगढ़ का क्षेत्रफल है। लिंगानुपात का जिक्र करूं तो दोस्तों लिंगानुपात आठ सौ पिचानवे है महेंद्रगढ़ का। और यदि मैं जन घनत्व देखूं कि पॉपुलेशन डेंसिटी कितनी है तो जन घनत्व दोस्तों चार सौ छियासी ये महेंद्रगढ़ का जन घनत्व है। क्लियर है? यदि मैं क्षेत्रफल देखूं महेंद्रगढ़ का कितना है तो दोस्तों क्षेत्रफल अठारह सौ निन्यानवे है, लिंगानुपात दोस्तों कितना है आठ सौ पिचानवे, जन घनत्व कितना है तो आप बता देना दोस्तों जन घनत्व चार सौ छियासी है, चार सौ छियासी इसका जन घनत्व है। यहां तक आप क्लियर रखिएगा, बहुत शानदार तरीके से पढ़ रहे हैं। उसके बाद में दोस्तों अपने पास में नाम आता है साक्षरता दर। साक्षरता दर का यदि मैं दोस्तों जिक्र करूं तो साक्षरता दर कितनी है तो सतहत्तर पॉइंट सतहत्तर पॉइंट सात दो परसेंट इसकी साक्षरता दर है। सतहत्तर पॉइंट सात दो परसेंट ये महेंद्रगढ़ की लिटरेसी रेट है। और विधानसभा सीटों का जिक्र करूं तो दोस्तों विधानसभा की चार सीटें हैं। एक अपने पास में नाम आता है महेंद्रगढ़ दोस्तों, एक अपने पास में नाम आता है नारनौल, एक अपने पास में महेंद्रगढ़, एक अपने पास में नारनौल, एक अपने पास में नाम आता है अटेली का, अटेली का, और एक अपने पास में दोस्तों नाम आता है नांगल चौधरी, नांगल चौधरी का नाम आता है, नांगल चौधरी का। ये क्लियर रखिएगा। अपने पास में विधानसभा की चार सीटें हैं, महेंद्रगढ़, नारनौल, अटेली, नांगल चौधरी, ये विधानसभा की चार सीटें। इनमें से कोई भी सीट ना दोस्तों, कोई भी सीट एससी की रिजर्व सीट नहीं, इनमें से कोई भी सीट ना दोस्तों एससी की रिजर्व सीट नहीं है, ये क्लियर रखिएगा। विधानसभा की अपने पास में चार सीटें, महेंद्रगढ़, नारनौल, अटेली और नांगल चौधरी, लेकिन इनमें से कोई भी सीट, इनमें से कोई भी सीट अपने पास में दोस्तों एससी की रिजर्व सीट नहीं है, ये क्लियर रखें। इनमें से कोई भी सीट एससी नहीं, लेकिन एससी रिजर्व सीट कितने जिलों में नहीं है तो पांच जिलों में नहीं है, और कितने जिलों में है तो सत्रह जिलों में एससी की रिजर्व सीट है, लेकिन पांच जिलों में कोई भी विधानसभा की सीट एससी रिजर्व नहीं है। महेंद्रगढ़ में, चरखी दादरी में, मेवात में, फरीदाबाद में। महेंद्रगढ़, चरखी दादरी, मेवात, फरीदाबाद और कहां पर तो दोस्तों आप बता देना पंचकुला के अंदर। इन पांच जिलों में कोई भी सीट एससी की रिजर्व सीट नहीं है। क्लियर है ना? यहां तक आप बहुत जबरदस्त तरीके से नोट कर लीजिए, जल्दी से इन चीजों का स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर मैं आगे बढ़ूंगा, बहुत शानदार तरीके से अपन पढ़ेंगे। जल्दी कीजिए, जल्दी कीजिए। हो गया होगा, हो गया या नहीं? जल्दी कीजिए, इन चीजों को स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इन चीजों को लिख लीजिए आप जल्दी से, ठीक है।
हो गया होगा, चलिए चलिए साफ कर दूं तो समझ में आ रहा है ना। और दोस्तों यदि मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लग रही है तो वीडियो को साथ के साथ में शेयर जरूर करें, शेयर करते रहिएगा दोस्तों, साथ के साथ में वीडियो को साथ के साथ में शेयर जरूर करें, ये आपसे रिक्वेस्ट है, ठीक है। चलिए अब मैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ बढ़ूंगा। बहुत ही शानदार तरीके से अपन एक एक पॉइंट का अध्ययन करते चल रहे हैं, किसी भी प्रकार की दिक्कत आपके दिमाग में नहीं होनी चाहिए। अब अपने पास में दोस्तों सबसे पहले जो नाम आता है ना दोस्तों, सबसे पहले अपने पास में जो नाम आता है उसमें अपने पास में दोस्तों नाम आता है 1540 का। 1540 में शेरशाह सूरी ने, शेरशाह सूरी ने 1540 में शेरशाह सूरी ने हुमायूं से हरियाणा छीना था। 1540 में हुमायूं से हरियाणा छीना था। भाई पहले हरियाणा के ऊपर कब्जा हुआ करता था दोस्तों, किसका? तो हुमायूं का। और इस हुमायूं से हरियाणा को छीना था शेरशाह सूरी ने 1540 में। लेकिन बाद में इस हुमायूं का दोबारा, दोबारा दोस्तों हरियाणा के ऊपर कब्जा हो गया था, दोबारा कब्जा हो गया हरियाणा के ऊपर। और इस हुमायूं का दोबारा कब्जा कब हो गया? तो 1555 में दोबारा कब्जा हो गया था। भाई आपने देखा होगा कि दिल्ली के अंदर एक वंश आया था जिसका नाम मुगल वंश था। दिल्ली के अंदर एक वंश आया था जिसका नाम मुगल वंश था। और उस मुगल वंश का जो शासक था, मतलब संस्थापक था, उसका नाम बाबर था। और वो बाबर जिसने मुगल वंश की नींव पानीपत की पहली लड़ाई के बाद में डाली थी, ये आपको मालूम है, 1526 में। लेकिन 1530 में बाबर की हो गई डेथ और 1530 में हुमायूं दिल्ली की गद्दी के ऊपर बैठता है। लेकिन 1540 की घटना है दोस्तों, 1540 की, 1540 में बिलग्राम अथवा कन्नौज के युद्ध में हुमायूं शेरशाह सूरी से हारकर भाग जाता है। 1540 में, 1540 से 1555 तक हुमायूं भारत से बाहर रहा था। 1555 में हुमायूं फिर दिल्ली के ऊपर आक्रमण किया था हुमायूं ने, और फिर दिल्ली की सत्ता के ऊपर कब्जा किया था। लेकिन हुमायूं का दिल्ली के ऊपर, हुमायूं से हरियाणा, हरियाणा शेरशाह सूरी ने छीना था 1540 में, हुमायूं का दोबारा कब्जा हो गया था 1555 में। लेकिन हुमायूं दोस्तों 1555 में, हुमायूं दोस्तों 1555 में जब दिल्ली की गद्दी के ऊपर दोबारा बैठा था, दिल्ली की गद्दी के ऊपर जब दोबारा बैठा था ना ये हुमायूं, दिल्ली की गद्दी के ऊपर ये हुमायूं जब दोबारा बैठा था 1555 में, तो ध्यान रखना दोस्तों, ध्यान रखना कि ये हुमायूं एक ईरान का शासक हुआ करता था, ईरान का एक व्यक्ति हुआ करता था शाह, और एक व्यक्ति हुआ करता था बैरम खान, इसके कारण बैठा था, इसके कारण, ये आप चीजें ध्यान रखिएगा, इन दोनों व्यक्तियों के कारण बैठा था। एक ईरान का शासक था शाह और एक व्यक्ति हुआ करता था बैरम खान, इनकी बदौलत हुमायूं दिल्ली की गद्दी के ऊपर बैठ पाया था दोबारा 1556 में। तो ये हुमायूं जिसकी एक आत्मकथा थी हुमायूं नामा, और वो हुमायूं नामा दोस्तों किसने लिखी थी? गुलबदन बेगम ने लिखी थी। लेकिन हुमायूं का यदि जिक्र किया जाए ना, तो हुमायूं एक ऐसा मुगल सम्राट है, हुमायूं दोस्तों एक ऐसा मुगल सम्राट है जिसका दो बार राज्याभिषेक हुआ, जिसका कितनी बार राज्याभिषेक हुआ है? तो दोस्तों दो बार राज्याभिषेक हुआ। हुमायूं एक ऐसा मुगल सम्राट है जिसका दो बार राज्याभिषेक हुआ है, ये क्लियर रखिएगा। दो बार राज्याभिषेक किस शासक का हुआ है? तो दोस्तों आप बताएंगे हुमायूं का दो बार राज्याभिषेक, क्लियर रखिएगा, हुमायूं का दो बार राज्याभिषेक हुआ है। तो 1540 में शेरशाह सूरी, अब भाई साहब सूर वंश का जो संस्थापक हुआ करता था, सूर वंश का, वो शेरशाह सूरी दिल्ली की गद्दी के ऊपर बैठता है 1540 में। और कौन से युद्ध में इसने हुमायूं को हराया था? तो 1540 में जो बिलग्राम है ना, बिलग्राम, बिलग्राम, बिलग्राम अथवा जो कन्नौज है ना, बिलग्राम अथवा कन्नौज का युद्ध, इसमें भाई साहब ने शेरशाह सूरी को हराया था और फिर ये दिल्ली की गद्दी के ऊपर बैठा था। इसके बारे में दोस्तों एक ऐसी धारणा है, इसके बारे में ऐसा बताया जाता है कि ये जो शेरशाह सूरी है ना, शेरशाह सूरी, इसके बचपन का नाम दोस्तों, इसके बचपन का नाम क्या हुआ करता था? तो इसके बचपन का नाम हुआ करता था फरीद। शेरशाह सूरी जिसके बचपन का नाम हुआ करता था फरीद खां। लेकिन बचपन में दोस्तों, बचपन में शिकार के दौरान फरीद खां इसका नाम हुआ करता था, लेकिन बचपन में शिकार के दौरान इसने एक तलवार के वार से, बचपन में शिकार के दौरान इसने एक तलवार के वार से शेर को बीचों बीच काट दिया था। एक तलवार के वार से शेर को बीचों बीच काट दिया था, जिसके कारण खुश होकर, जिसके कारण खुश होकर बिहार का एक शासक हुआ करता था, बिहार का एक शासक हुआ करता था जिसका नाम था बहार खा लोहानी, जिसका नाम हुआ करता था बहार खा लोहानी। बिहार का एक शासक हुआ करता था जिसका नाम था बहार खा लोहानी। इस बहार खा लोहानी ने खुश होकर शेरशाह सूरी को एक उपाधि दी थी जिसका नाम था शेर खा। अब ये फरीद खा जो बाद में क्या बन गया, शेर खा बन गया। और भाई घटना पंद्रह सौ उनतालीस की है दोस्तों, पंद्रह सौ उनतालीस की घटना पंद्रह सौ उनतालीस की है। एक युद्ध होता है चौसा का युद्ध, और ये जो चौसा है ये कौन सी नदी के किनारे था? तो कर्मनासा नदी के किनारे एक युद्ध होता है दोस्तों, चौसा का युद्ध पंद्रह सौ तैंतालीस, पंद्रह सौ उनतालीस में। और ये युद्ध किस किस के बीच में होता है? तो शेरशाह सूरी, शेरशाह सूरी और हुमायूं के बीच में होता है दोस्तों, हुमायूं के बीच में होता है। लेकिन आप ये चीज ध्यान रखिएगा, हुमायूं के बीच में जब युद्ध हुआ था पंद्रह सौ उनतालीस में चौसा का युद्ध, इस युद्ध में हुमायूं हारा था, शेरशाह जीता था, मतलब शेर खां जीता था। और इस शेर खां ने, इस शेर खां ने पंद्रह सौ उनतालीस में चौसा के युद्ध के बाद ही भाई साहब शेर शाह की उपाधि धारण की थी, शेर शाह, ये चीज ध्यान रखिएगा, शेर शाह की उपाधि इसने धारण की थी। यहां तक किसी भी बच्चे को किसी भी प्रकार का डाउट नहीं रहना चाहिए, एक परसेंट डाउट आपके मन में नहीं रहना चाहिए। बचपन, बचपन का नाम फरीद खां, बिहार के शासक, इसने एक तलवार के वार से शेर को बीचों बीच काट दिया था, जिसके कारण बिहार के शासक हुआ करते थे बहार खां लोहानी, उसने इसको शेर खां की उपाधि दी थी। लेकिन पंद्रह सौ उनतालीस में चौसा का युद्ध जो करमनासा नदी के किनारे लड़ा गया था शेरशाह सूरी और हुमायूं के बीच में, इस युद्ध में हुमायूं हार जाता है और ये शेर खां फरीद खां जो शेरशाह की उपाधि धारण कर लेता है। ये वही शेरशाह सूरी है जिसका बचपन जिसका बचपन नारनौल में बीता था। शेरशाह सूरी जिसका बचपन नारनौल में बीता था। और नारनौल में इसका बचपन किसके पास में बीता है? तो दोस्तों आप बता देना, इसका बचपन इब्राहिम सूरी के पास में। शेरशाह सूरी जिसका बचपन नारनौल में बीता है और नारनौल में इसका बचपन किसके पास में बीता है? इब्राहिम सूरी। इब्राहिम सूरी का मकबरा पूछे तो आप बता देना इब्राहिम सूरी का मकबरा दोस्तों नारनौल में। ये वही शेरशाह सूरी है जिसने भारत में पहली बार रुपए का सिक्का चलाया था। भारत में पहली बार रुपए का सिक्का किसने चलाया था? भारत में पहली बार रुपए का सिक्का शेरशाह सूरी ने चलाया था, ये ध्यान रखिएगा। दोस्तों इसी शेरशाह सूरी ने एक जीटी रोड भी बनवाया था। भारत में यदि किसी व्यक्ति ने रुपए का सिक्का चलाया था तो वो था शेरशाह सूरी, और भाई साहब इसी व्यक्ति ने जीटी रोड का निर्माण भी करवाया था। एक ऐसा रोड जो बांग्लादेश की राजधानी ढाका से स्टार्ट होता था, आज जो बांग्लादेश की राजधानी ढाका है उसके पास से स्टार्ट होता था और पाकिस्तान के शहर लाहौर तक जाता था। लाहौर से ढाका तक इस शेरशाह सूरी ने दोस्तों जीटी रोड बनवाया था, GT road, grand trunk road, जिसे बाद में एन एच वन अथवा एन एच टू के नाम से जाना, बाद में एन एच वन अथवा एन एच टू के नाम से जाना गया। वही N H one N H two जो जीटी रोड के नाम से जाना गया, सॉरी एन एच फोर्टी फोर के नाम से जाना गया, जिस पर शेरशाह सूरी ने यात्रियों के ठहरने के लिए, ये जो अपने पास में जीटी रोड पड़ता है ना, इस पर शेरशाह सूरी ने यात्रियों के ठहरने के लिए, यात्रियों के ठहरने के लिए क्या बनवाई थी? तो दोस्तों आप बता देना कोस मीनारें बनवाई थी। यात्रियों के ठहरने के लिए शेरशाह सूरी ने दोस्तों क्या बनवाई थी? कोस मीनारें बनवाई थी। और इन कोस मीनारों को हरियाणा में किस नाम से जानते हैं? तो आप बताएंगे इन कोस मीनारों को दोस्तों हरियाणा में कोहांड के नाम से जानते हैं, कोहांड के नाम से। क्लियर रखें, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है कि भारत में रुपए का सिक्का पहली बार किसने चलाया था? शेरशाह सूरी ने भारत में पहली बार रुपए का सिक्का चलाया था, ये क्लियर है। उसके बाद में ये भी आप पॉइंट क्लियर रखिएगा, जीटी रोड जो शेरशाह सूरी ने बनवाया था, इस पर शेरशाह सूरी ने यात्रियों की सुविधा के लिए कोस मीनारें बनवाई थी। लेकिन 1545 की घटना है, 1545 में कालिंजर युद्ध अभियान में शेरशाह सूरी उक्का नाम का अग्निशास्त्र चला रहा था। वो उक्का नाम का अग्निशास्त्र दोस्तों शेरशाह सूरी के हाथ में चल जाता है, जिसके कारण ये जिस गुफा में बैठा था, जिसके कारण ये गुफा में मौजूद था, वो गुफा ढह जाती और गुफा ढहने के कारण इस शेरशाह सूरी की डेथ हो जाती। क्लियर है ना, शेरशाह सूरी की डेथ हो जाती है। लेकिन ये बात हुमायूं को 1555 में पता चलती है कि शेरशाह सूरी मारा गया। उसके बाद में हुमायूं दिल्ली के ऊपर आक्रमण करता है। 1555 में हुमायूं आता है और दिल्ली की गद्दी के ऊपर बैठता है। दोबारा हुमायूं दिल्ली की गद्दी पर 1555 में बैठा था। किसकी मदद से बैठा था? ईरान के शासक शाह के और बैरम खान की मदद से। तो 1540 में ना, 1540 में ये ध्यान रखिएगा, 1540 में बिलग्राम अथवा कन्नौज के युद्ध के बाद पूरे हरियाणा पर कब्जा हो गया था शेरशाह सूरी का। हुमायूं भारत छोड़ के भाग गया था। ये हुमायूं जिसका हरियाणा पर दोबारा कब्जा हुआ था 1555 में, ठीक है। तो ये सारी चीजें याद रखें। यहां तक मेरे दोस्तों को बहुत अच्छे तरीके से समझ में आया होगा, और यदि मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको समझ में आ रही है तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा स्टडी ग्रुप में शेयर करें, मेरे साथ में बने रहिए बहुत ही जबरदस्त तरीके से।
बहुत ही शानदार तरीके से मेरे साथ में आप बने रहिए। बहुत ही लाजवाब तरीके से अपन एक एक पॉइंट का अध्ययन करते चल रहे हैं। यदि मेरे द्वारा दी गई जानकारी दोस्तों आपको अच्छी लग रही है तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा स्टडी ग्रुप में शेयर कीजिएगा। उसके बाद में दोस्तों अपने पास में नाम आता है सतनामी संप्रदाय। सतनामी संप्रदाय, जो सतनामी संप्रदाय है ना दोस्तों, सतनामी जो संप्रदाय है, इस सतनामी संप्रदाय की स्थापना वीरभान ने की थी। वीरभान ने सतनामी संप्रदाय की स्थापना वीरभान ने कब की थी? तो दोस्तों आप बता देना 1543 में। सतनामियों के सतनामी संप्रदाय की नींव, सतनामी संप्रदाय की स्थापना किसने की थी? वीरभान ने 1543 में की थी, ठीक है। और 1543 में सतनामी संप्रदाय की नींव वीरभान ने कहाँ रखी थी? तो दोस्तों आप बता देना नारनौल में रखी थी। लेकिन ये ध्यान रखिएगा, ये जो वीरभान हुआ करता था ना, वीरभान, इसके गुरु का नाम क्या था? तो इसके गुरु का नाम उदयदास हुआ करता था। उदयदास इसके गुरु का नाम था। और दोस्तों वीरभान की जो काव्य ग्रंथ है ना दोस्तों, वीरभान की जो काव्य ग्रंथ है, जो काव्य वीरभान के जो काव्य ग्रंथ है, ये वीरभान के काव्य ग्रंथ किस नाम से जा, जाने जाते हैं? तो दोस्तों आप बता देना साहिब के नाम से जाने जाते हैं। वीरभान के काव्य ग्रंथ साहिब के नाम से जाने जाते हैं। अब अपने पास में नाम आता है दोस्तों सतनामियों का विद्रोह। सतनामियों का विद्रोह, इन सतनामियों का विद्रोह होता है भाई, सतनामियों का विद्रोह। और ये सतनामियों का विद्रोह दोस्तों कब हुआ था? तो सतनामियों का विद्रोह अपने पास में हुआ था 1672 में। 1672 में सतनामियों का विद्रोह हुआ था। और ये सतनामियों का विद्रोह दोस्तों किसके शासनकाल में हुआ था? तो आप बता देना औरंगजेब के शासनकाल में हुआ था, 1672 में हुआ था। ये क्लियर रखिएगा, सतनामियों का विद्रोह कब हुआ था दोस्तों? 1672 में। किसके शासनकाल में? औरंगजेब के शासनकाल में हुआ था। औरंगजेब ये वही व्यक्ति है जिसने सिखों के नौवें गुरु की हत्या करवाई थी। उसके बाद में अपने पास में दोस्तों नाम आता है पंद्रह सौ इक्यानवे का। पंद्रह सौ इक्यानवे में शाह कुली खान ने, शाह कुली खान ने, शाह कुली खान ने जल महल नारनौल बनवाया था। जल महल कहाँ है? तो दोस्तों आप बताएंगे नारनौल में। और ये जो जल महल है ना, जल महल नारनौल में, ये किसने बनवाया था? तो दोस्तों आप बता देना शाह कुली खान ने बनवाया था पंद्रह सौ इक्यानवे में। पानीपत की दूसरी लड़ाई हुई थी पांच अक्टूबर पंद्रह सॉरी पांच जो नवंबर है पंद्रह सौ छप्पन में। पानीपत की दूसरी लड़ाई पांच नवंबर पंद्रह सौ छप्पन में हुई थी। अकबर और हेमू के बीच में ये लड़ाई हुई थी। हेमू जो अकबर युद्ध के मैदान में अकबर के सेनापति बैरम खान के साथ में लड़ रहा था, लेकिन हेमू ऐसा बताते हैं, इतिहासकार ऐसा बताते हैं कि हेमू युद्ध जीतने वाला था, लेकिन दोस्तों अचानक एक तीर हेमू की आंख में आकर लगता है।
और जब अचानक एक तीर दोस्तों हेमू की आंख में आकर लगता है, हेमू अपने हवाई हाथी से नीचे गिर जाता है। और जब हेमू अपने हवाई हाथी से नीचे गिरा तो उस समय हेमू को मुगल सेनापतियों ने बंदी बना लिया था और कुछ समय के बाद में बैरम खान ने अपनी तलवार निकाली थी और हेमचंद्र विक्रमादित्य का सर धड़ से अलग कर दिया था। लेकिन बहुत जबरदस्त क्वेश्चन अपने पास में ये है कि पानीपत की जो दूसरी लड़ाई हुई थी 5 नवंबर 1556 में हुई थी, क्योंकि दिल्ली की गद्दी के ऊपर 7 अक्टूबर 1556 में हेमू बैठ गया था। उस हेमू को दिल्ली की गद्दी से किसी भी सूरत में हटाने के लिए पानीपत की दूसरी लड़ाई का कांड रचा गया था। पानीपत की दूसरी लड़ाई 5 नवंबर 1556 में हुई थी और पानीपत की जो दूसरी लड़ाई है ना, वो हेमू और अकबर के बीच में हुई थी, लेकिन अकबर बच्चा था, अकबर की तरफ से बैरम खान लड़ रहा था। लेकिन हेमू हाथी से नीचे गिरा, मुगल सेनापतियों ने बंदी बना लिया, बैरम खान ने तलवार निकाली, हेमचंद्र विक्रमादित्य का धड़ धड़ है वो शरीर से अलग कर दिया। लेकिन इसी बीच दोस्तों अपने पास में क्वेश्चन आता है कि पानीपत की दूसरी लड़ाई में, पानीपत की दूसरी लड़ाई में हेमू को किस व्यक्ति ने गिरफ्तार किया था? तो पानीपत की दूसरी लड़ाई में शाह कुली खान ने हेमू को पकड़ा था, हेमू को पकड़ा था अथवा हेमू को गिरफ्तार किया था, ये ध्यान रखिएगा। ये जो शाह कुली खान है ना दोस्तों, शाह कुली खान, इसने पानीपत की दूसरी लड़ाई में, इस शाह कुली खान ने पानीपत की दूसरी लड़ाई में हेमचंद्र विक्रमादित्य अथवा हेमू को पकड़ा था। पानीपत की दूसरी लड़ाई में शाह कुली खान ने हेमचंद्र विक्रमादित्य अथवा हेमू को पकड़ा था, ये आप अपने मन में बैठा लीजिए। और इसके कारण अकबर बहुत ज्यादा खुश हो गया था शाह कुली खान से, इसके कारण अकबर शाह कुली खान से बहुत ज्यादा खुश हो गया था और शाह कुली खान को अकबर ने नारनौल की, नारनौल क्षेत्र का जिम्मा सौंपा था, नारनौल की जागीरदारी सौंपी थी, जागीरदारी, नारनौल का ये जागीरदार बना दिया था शाह कुली खान, ध्यान रखना। और इसी शाह कुली खान ने अकबर के शासनकाल के दौरान, इसी शाह कुली खान ने अकबर के शासनकाल के दौरान पंद्रह सौ इक्यानवे में जल महल बनवाया था। जल महल, ये क्लियर रखिएगा, जल महल नारनौल में शाह कुली खान ने बनवाया था और किसके शासनकाल में बना था? तो अकबर के शासनकाल के दौरान। लेकिन अकबर के शासनकाल के दौरान नारनौल में एक टकसाल की नींव भी रखी थी, मतलब सिक्के ढालने का जो स्थान था टकसाल, और यहां से जो सिक्का ढाला जाता था वो जलाली सिक्का हुआ करता था, जलाली सिक्का, ये चीजें ध्यान रखिएगा। अकबर के शासनकाल में नारनौल के अंदर एक सिक्के ढालने की जो टकसाल है उसकी नींव भी रखी गई थी और यहां पर जो दोस्तों सिक्का ढाला जाता था वो जलाली सिक्का हुआ करता था, क्योंकि अकबर को भी जलाल के नाम से जानते थे। तो मेरे द्वारा दी गई जानकारी दोस्तों आपको बहुत ज्यादा अच्छी लग रही होगी। आज Mahendergrah का पार्ट वन है, कल आपको Mahendergrah का पार्ट टू मिलेगा और इसी प्रकार की बेहतरीन जानकारी प्राप्त करने के लिए आप मेरे साथ में बने रहिए और जबरदस्त तरीके से, सबसे शानदार तरीके से Haryana GK आप सिर्फ और सिर्फ CASS Classes यूट्यूब चैनल के ऊपर मेरे साथ में पढ़ते रहिएगा। अभी तक दोस्तों आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि जब भी लेटेस्ट वीडियो आए वो वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके।
तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही करेंगे, बहुत जल्द मिलेंगे आपको नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे। जय हिंद, जय हरियाणा, धन्यवाद दोस्तों।